अब आई हैं बात करते हैं तिम राशी मीन की तो जो मीन राशी के जातक है उनके लिए आज का दिन कैसा रहने वाला है इस सारी बात है जो हम आपको बताएंगे भूमिभुवन खरिदने का योग बन रहा है कि ने बनने इस पर भी बात करेंगे और जो बहुत दिन से आपका ड्रिंग प्रोजेक्ट है गाड़ी खरिदना वह कर सकते हैं नहीं उसके भी बारें बताएंगे घर बनाने का योग बन रहा है कि नहीं बन रहा है उस पर भी बात करेंगे परिबारी किस्तिती क्या रहेगी दामपत्य जीवन कैसा रहेगा उस प पर भी हम आपसे चर्चा करेंगे नौकरी किस फिल्ड में करेंगे इस पर भी बात करेंगे और आज आप विदेश जात्रा जाने वाले हैं उसका क्या होगा और आज आपको मेडिकल फिल्ड में क्या करेंगे टेक्निकल फिल्ड में क्या करेंगे और अध्यात्मिक प्रगत क्या होना है इस पर भी आज हम से चर्शा करेंगे contexto क्या Abhiyağıya का क्या सहयोग करेंगे माता से आपको क्या सुक मिलने वाला है माता का कैसे आशिरवाद परापत होगा उस पर भी बात करेंगे और अपने अपने सुभाव को कैसे परवर्दित करें जिससे आपको सुख मिले उस पर भी बात करेंगे आज आपको सौधनिया क्या बरतनी है उपाय क्या करना है और आपके लिए शुभंक क्या होगा सुभंक क्या हो सकता है दान पूनिका करें इस पर भी आज आपसे बात करने वाले हैं अब आई हम बात करते हैं अंतिम राशी मीन की तो जो मीन राशी की जातक हैं उनके लिए आज का कालखंड बहुत महत्पूर्ण है आज आपकी यस बद परतिष्टा में ब्रति होगी रोग और सत्रू परास्त होंगे माता-पिता का सुख मिलेगा जदि आप नौकरी के च्छेत्र अगर आपने कोई परतिष्टों की परक्षा दिया है तो उसमें आज आपको सफलता मिलेगी दूर देश की यात्रा से थोड़ामन ब्याथित हो सकता है ध्यात्मेक यात्रा भी हो सकती है तिर्था तिर्था नितात्मी होने की सब्भूना बन रही है माता-पिता का शुख म आप प्लानिंग कर रहे हैं भूमी भूवन खरितने के लिए तो यह समय बहुत ही उचित है इसमें आपको भूमी भूवन से लाब मिलेगा खरिते हैं ता आपके लिए अच्छा रहेगा रियल इस्टेट प्रॉपल्टी में अगर पूजी निवेश करते ता आपके लिए स्कूल कॉलेज इताद भी खोल सकते हैं बना सकते हैं खरिच सकते हैं उसका भी बड़ा अच्छा समय चल रहा है सुक्षा को इस्ट में अगर आप व्यापारिक देश्ट पूंट रखते हैं यह समय यह कालखंड भी आपके लिए काफी अच्छा रहेगा देखा जाए तो दूर देश की यात्रा का भी योग बन रहा है संतत्यों के प्रकति से मन अपका प्रफुलित रहेगा भाई बहनों का सुख मिलेगा परिवारिक किस्टी को पूर्ण करने में सफल रहेंगे अगर आप किताब लिखना चाहते हैं कहानी लिखना चाहते हैं उसके लिए आज क दिन आपका काफी महत्तपूर है फिल्म प्रोडूशर का काम कर सकते हैं खेल के शत्र में बड़ा कुछ कर सकते हैं विदेश यात्रा कर सकते हैं विदेश पढ़ाय लिखाई हो सकती आयात ने जाद का भी योग बन रहा है तेखनिकल एजूकेशन के फिल्म में आपकुछ बड़ा कर सकते हैं उसकी प्रफल सम्वना अज आपको सौधानी की अपरतनी है जल्दबाजी में कोई कारे ना करें तो नुकसान हो सकता है आज आपको उपाय क्या करना है आज आप क्या करें आपके लिए अच्छा रहेगा और भगवान श्री गड़िश के अरादना करें पंच में वागा खिर्ण को अर्पित करें और गरीबों को मंदिर में खिच्डी जरूर खिलावे या बंदरों को केला दें आपके लिए अच्छा रहेगा आपके लिए सुभंक नौव है असुभंक पिला है हरे क्रिष्णा हरे क्रिष्णा